So today is our class one, right? Um, so जब हम क्लास वन में हैं तो क्योंकि ये हमारी शुरुआत है और ये soul journey के ऊपर है और हम सब जानते हैं कि हम सब सोल्स हैं, लेकिन हम लोग को ऐसा लगता है कि सोल मतलब एक भाग है हमारे अंदर, एक पार्ट ऑफ our body है। तो हम सब बॉडी के कंसिस्ट करते हैं, हम इम्पोर्टेंस बॉडी को देते हैं और सोल को कम देते हैं, राइट? तो आप अपने आप को अब से, इस क्लास के बाद से आप अपने आप को एज अ सोल देखेंगे, जो सोल है बॉडी के अंदर, rather than body with a soul. दोनों में फर्क है कि नहीं है? आपको क्या लगता है? दोनों का मतलब सेम है? अगर मैं कहूँ कि एक सोल है जो बॉडी के अंदर है, या मैं बोलूं कि बॉडी है जिसमें एक सोल है, तो दोनों में क्या फर्क लगता है? एक सा लगता है सबको? तो सबके वीडियोस तो ऑफ हैं और सब लोग शायद मश, अ, किसी ना किसी कार्य में बिजी हैं, बट, अ, क्योंकि ये सोल की क्लास है, so I want all the souls to be present if body can not be. तो एटलीस्ट उतनी गारंटी तो सब दे सकते हैं ना कि yes ma'am, our soul will be present <laughs> even if our body is somewhere else, right? So ना, अच्छा, जैसे हम लोग, अ, पहले क्लास में ऐसे होता था कि लोग बोलते थे कि आर यू फिजिकली प्रेजेंट और mentally present. So there are people who are physically present, present but they are still mentally absent, you know, ऐसा बोलते हैं ना कि दिमाग कहीं और रहता है। तो अभी मुझे चाहिए कि सोल इज प्रेजेंट, बॉडी में भी एब्सेंट, ऐसा कर सकते हैं ना? हम्म,
Yes ma'am, yes.
Yes ma'am.
Okay. So, um, question है कि हम ये क्यों सीख रहे हैं? इससे अच्छा है कि अ, वैसे भी हम जब हमारी डेथ हो जाती है तो सोल अपने आप अपनी जगह पे चली जाती है, तो फिर, अ, should, should we wait till the death? तो अगर हम जीवन में हैं और सोल इतनी इंपॉर्टेंट चीज है हमारी लाइफ की, तो फिर हम क्यों नहीं उसके बारे में जानें, इसके बदले कि हम वेट करें उन लास्ट क्षणों तक जबकि हमको रियलाइज हो कि अब हमको सोचना है कि सोल क्यों आई थी, क्या करना था, कैसे जाना था लाइफ को। क्योंकि यूजुअली हमारा जो रियलाइजेशन होता है लाइफ का, वो जब हमारी डेथ होती है तब होता है, या डेथ से पहले कुछ क्षणों के पहले, कुछ समय पहले, मे बी एक साल पहले, दो साल पहले, स्लोली स्लोली हमको ये अंदाजा हो जाता है कि we are nearing our death.
And when we are near to our death, we suddenly start feeling awakening in us. So हमारा जो बुद्धा है वो उस टाइम अवेकन होता है जब हम डेथ के पास पहुँच रहे होते हैं, क्योंकि हमको ऐसा लगता है कि ये that will be the end of our life. But death is not the end of the life, because there is never a, actually an end. It's an ongoing journey. Now the question is only, in which direction are we going? In what way are we making our vehicle travel? Because जो बॉडी है वो तो व्हीकल है, उसमें आपकी सोल ट्रैवल कर रही है। तो अब आपके ऊपर है कि आप उसको, सोल को किस डायरेक्शन में लेके जाना, लेके जाना चाहें, या फिर आप चाहें कि सोल आपको किस डायरेक्शन में लेके जाए। तो that is what you have to determine कि आप चाहते हैं कि बॉडी डिटर्मिन करे कि सोल किधर जाए। So as per my body needs, as per my material needs, as per my physical needs, my soul walks in that direction. Or you want that soul should drive the vehicle, means she should take the controlling, uh, बोलते हैं ना गाड़ी का जो व्हील का जो मेन ड्राइविंग है वो सोल करे। और अगर वो सोल करेगी तो चाहे बॉडी को कहीं पे भी जाना हो, सोल उसको सही जगह पे ले जाएगी, राइट? सो हमको वो जो अपना कंट्रोल है वो सोल को देना है, राइट? पर उससे पहले हमको पता तो चलना चाहिए ना कि हम सोल से कैसे कनेक्ट करें। किसी को भी कंट्रोल देना है तो वो जना आपको दिखना तो चाहिए। आप अगर आपने उसको कभी देखा ही नहीं, उसको कभी समझा ही नहीं, तो किसी स्ट्रेंजर को तो हम अपना वो नहीं दे देंगे। तो एक्चुअली देखा जाए तो in spite of the fact कि सोल ही हमारा मेन purpose है, सोल ही हमारा सब कुछ है, पर कहीं ना कहीं soul is become like a stranger whom we are not aware. We only know yes वो कहीं पे रहता है, बॉडी के किसी तो पार्ट में है, किसी तो हिस्से में है, किसी कोने में है, पर वहाँ पड़ा है, शांत है, अच्छा है, उसकी तरफ क्यों ध्यान देने का, right? So that becomes a this thing. So you will have to excuse me because जब मैं सोल की बात करने लगती हूँ तो सडनली या तो मेरी बॉडी ठंडी होने लगती है या बॉडी <laughs> गर्म होने लगती है। एंड अभी मुझे गर्म और ठंडा दोनों एक्सपीरियंस हो रहे हैं। So don't mind if I am little bit, uh, shivering और little bit I am you know feeling very this thing. Uh, so अब क्वेश्चन है कि ठीक है, अगर आप कह रहे हो या आप, मैं कह रही हूँ या लोग कहते हैं कि हमको सोल के ऊपर ध्यान देना चाहिए, सोल को कनेक्ट करना चाहिए, तो फिर उसकी खोज करना, उसको कहाँ पे उसको हम पाएँगे, वो इज आर दिस जर्नी। तो ये कोर्स जो है वो उसके ऊपर है। ओके, ना उसके लिए हम ऑफ कोर्स जानेंगे किस तरह की सोल्स होती हैं, किस टाइप्स की सोल्स होती हैं। We will do lot of exercises और फिर धीरे धीरे हम आफ्टर लाइफ, बिफोर लाइफ, ये सब अलग अलग तरीकों पे जाएँगे, जहाँ पे हम सोल्स की जर्नी इस दुनिया में ही नहीं, दुनिया से बाहर निकलने के बाद भी कैसी होती है उसके ऊपर भी हम लोग वो करेंगे। पर पहले हम दुनिया पे ही कॉन्सेंट्रेट करेंगे, उसके बाद हम दुनिया से बाहर जाएँगे। ओके?